हेलो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं सैमसंग के उन स्मार्टफोन के बारे में जिनको इंडिया के अंदर नए ए फोर्टी अपडेट्स मिले हैं। सो तो सब कुछ बात करने वाले हैं सैमसंग के कौन कौन से स्मार्टफोन हैं जिनको नए सॉफ्टवेयर अपडेट मिले हैं इंडिया के अंदर, कितने एमबी की अपडेट की फाइल है, कौन से महीने का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है, सब कुछ बात करने वाले हैं। तो ऐसे ही आपको कोई सा भी आपको सैमसंग फ़ोन से रिलेटेड अपडेट की जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे चैनल पे आपको हर सैमसंग के फ़ोन से रिलेटेड छोटा से छोटा अपडेट आता है तो मेरे चैनल पे आपको देखने को मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं पहले अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे Samsung Galaxy S ten series के कंप्लीट डिवाइस को नया सॉफ्टवेयर अपडेट मिला है, स्टेबल अपडेट मिला है, जिसको यहाँ पे Samsung Galaxy S ten, S ten plus, S ten E के लिए कंप्लीट सीरीज डिवाइस को एक नया अपडेट मिला है Android twelve and one U I four point zero का। फाइनली इंडिया के अंदर जो है सैमसंग ने रिलीज़ कर दिया है सैमसंग के एस टेन सीरीज़ के अंदर। तो यहाँ पे अपडेट फाइल की बात करते हैं तो अपडेट की फाइल है लगभग two thousand two hundred twenty two M B के आसपास की, यानी टू पॉइंट टू जी बी के आसपास की अपडेट की फाइल है और इसके अंदर आपको दिसंबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि सैमसंग ने अपने हर एक स्मार्टफोन के फ्लैगशिप या फिर मिड रेंज हो, यहाँ पे हर स्मार्टफोन के लिए मतलब एक के बाद एक यहाँ पे धड़ाधड़ अपने जो है सॉफ्टवेयर अपडेट जो है रिलीज़ कर रहा है Android twelve base one U I four point zero का। तो फाइनली यहाँ पे सैमसंग ने एस टेन सीरीज़ के अंदर भी आपको नया सॉफ्टवेयर अपडेट रिलीज़ कर दिया गया है Android twelve base one U I four point zero का। और इसके अंदर बात करते हैं इंप्रूवमेंट के बारे में। तो Samsung Galaxy S ten series के अंदर जो है इंप्रूवमेंट देख सकते हैं कुछ इस तरह का किया गया है, बहुत सारे इंप्रूवमेंट करेंगे हैं। तो जो भी यहाँ पे Samsung Galaxy S ten series जो है डिवाइस यूज करते हैं तो जाकर अपने सॉफ्टवेयर मैनुअली अपडेट कर लीजिएगा। बात करते हैं अगले स्मार्टफोन के अपडेट के बारे में। तो अगला स्मार्टफोन आया है Samsung Galaxy Note twenty series. यहाँ दोस्तों यहाँ पे Samsung Galaxy Note twenty series को भी यहाँ पे नया सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट किया गया है, स्टेबल अपडेट इंडिया के अंदर। तो अपडेट फाइल की बात करते हैं तो अपडेट की फाइल लगभग यहाँ पे टू पॉइंट फाइव जी बी के आसपास की, यानी two thousand five hundred seventy M B के आसपास की। इसके अंदर आपको दिसंबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है, मतलब यहाँ पे नया ही है, मतलब पुराना तो हो ही चुका है, जनवरी का मंथ चल रहा है। तो जो भी यहाँ पे Samsung Galaxy S twenty, Samsung Galaxy Note twenty series यहाँ अपने अपना फ़ोन यूज़ करते हैं तो जाकर सॉफ्टवेयर अपडेट मैनुअली अपडेट कर लीजिएगा। Samsung Galaxy Note twenty complete series device को सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट किया गया है, स्टेबल अपडेट, तो जाकर अपडेट कर लेना। इंप्रूवमेंट की बात करते हैं तो इसके अंदर भी बहुत सारे यहाँ पे इंप्रूवमेंट करेंगे हैं, तो जाकर सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना। बात करते हैं अगले स्मार्टफोन के अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे अगला स्मार्टफोन आता है Samsung Galaxy S twenty series. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे Samsung Galaxy S twenty series को भी यहाँ पे यहाँ पे नया सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट किया गया है इंडिया के। इसके बारे में मैं ऑलरेडी बता दिया हूँ। अगर यहाँ पे ये जो आया था आउट ऑफ इंडिया आया था, अभी इंडिया के अंदर फाइनली यहाँ पे आ चुका है। मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, इंडिया के अंदर जो है मिल चुका है अपडेट। ये जो आया था आउट ऑफ इंडिया आया था। तो और भी बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी एस टेन के बारे में भी मैं आपको बताया था। तो फाइनली यहाँ पे जो है इंडिया के अंदर रोल आउट किया है सैमसंग ने अपने सैमसंग के S ten series complete device के अंदर। तो यहाँ पे जो मैं आपको बताया था ये आउट ऑफ इंडिया आया था, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसकी अपडेट की फाइल है। जो यहाँ पे Samsung Galaxy S ten series है, इसकी अपडेट की फाइल थी यहाँ पे two hundred two thousand two hundred twenty seven M B के आसपास, यानी दो सौ सत्ताईस एम बी की, दो जी बी दो सौ सत्ताईस एम बी की अपडेट की फाइल थी। और जो है इंडिया के अंदर मिला है टू टू टू, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे ये अपडेट का फाइल है, मतलब यहाँ पे सिर्फ कुछ ही एमबी कम है जो है इंडिया के अंदर जो मिला है अपडेट की फाइल एस टेन सीरीज़ के डिवाइस को। तो जो भी यहाँ पे ऐसे ही आपको सैमसंग फ़ोन से अपडेट रिलेटेड की जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल पे आपको देखने को मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो बस तब तक के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।